खबरी वजिने से आ रहे हैं जहां सराफा प्यापारी को धमकी देने वाला आरोपी पुलिस के सिकंजे में फस गया है पुलिस ने आरोपी को भी रक्षा में ले लिया है जिससे पूश्टाच की जा रही है आपको बता दे कि सिविल लाइन थाना छेत्र अंतरगत विंद बिहार कालोनी में सराफा दुकान संचालित करने वाले त्रिवेडी सोनी ने सिकायद दर्ज कराई थी कि उसकी दुकान से जवर्दस्ती जेवर ले जाने वाला विश्णुयादब पैसे नहीं दे रहा है पैसा मागने पर धमकी देता है इतना ही नहीं अपने दोस्तों के साथ आए दिन पहुँच कर उसे धमकाता है पूरी घटना CCTV कैमरे में भी कैद हुई थी युवक्की कर्तूत की खबर विराट 84 के द्वारा प्राथ मिक्ता से दिखाई गई तो खबर दिखाए जाने के बाद मामला पुलिस की संग्जान में आया और पुलिस अधिक्षक नवनीद भसीन के निर्देश पर सिविल लाइन पुलिस ने तदपरता दिखाती हुए आरोपी को धर्दबोचा जिससे पूश्टाच की जारी है जाज के बाद ही पुरे मामली की सच्चाई सामने आ सकेगी आपको बता दें कि जिस पुलिस की धौस दिखाकर आरोपी दुकानदार को प्रताडित कर रहा था वहीं पुलिस आरोपी को सलाखों के पीछे पहुचा दिया है सर्व सुविधायोग नेशनल होस्पिटल समान तिराहा रीवा में अग कैंसर का सफल उप्चार और आपरेशन की सुविधा उपलप्त है हमारे यहां मिल रहा है आयश्मान भारत निरामे योजना का लाप आयश्मान जन आरोग योजना के तहट सभी प्रकार के मेडिकलेम की सुविधा उपलप्त है हमारे यहां लेजर कैंसर, अस्थी रोप, एंडोस्कोपी, लेप्रोस्कोपी एवं प्रसूती रोप का अनुभवी चिकित्सकों के द्वारा उप्चार किया जाता है कैंसर के इलाज एवं ओपरेशन अबरीवा के नैशनल हस्पिताल में उपलप्त है नैशनल हस्पितल के संचालर डॉक्टर अखिलेज पतेल के द्वारा उपलप्त करवाई जा रही हैं सभी सुविधाएं आइसमान से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए संपर्क करें मोबाइल नंबर 96912885600 या फिर संपर्क करें 7566831551 पर हमारा पता है नैशनल हस्पितल समानतिराहा रिवा संपर्क करें 07662359974 या फिर संपर्क करें 860028859900 पर